Let's see the consolidation procedure कि जब हम दो कंपनियों या तीन कंपनियों को एक कंपनी बनाकर अकाउंट्स बनाना चाहेंगे तो उसका प्रोसीजर क्या होता है। Inter group balances and transaction must be eliminated. मैं रिपीट करता हूँ इस बात को कि देखिए, दो कंपनियाँ या तीन कंपनियाँ हैं, ए बी सी। ए जो है वो पेरेंट है, बी और सी जो है वो सब्सिडरीज हैं। तो आपने ए ने जो है ना कंसोलिडेटेड अकाउंट्स बनाने हैं, लेकिन चूँकि उनके दरमियान आपस में बिजनेस होता है, ए बी को सेल कर रहा है, बी ए को सेल कर रहा है, बी सी को सेल कर रहा है, सी डी को, ऐसे अगर वो आपस में सेलिंग कर रहे हैं, आपस में कोई ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, तो कंपनी अगर एक है तो आपस में ट्रांजैक्शन जो होगी, ठीक है, इंडिविजुअल की बुक्स में तो है, लेकिन ग्रुप के पॉइंट से वो कंसीडर नहीं की जा सकती। यानी ग्रुप के पॉइंट से उसको हम एलिमिनेट करते हैं। ये जो एलिमिनेशन का प्रोसेस है ये दी इम्पॉर्टेंट इन कंसोलिडेशन, यानी जो इंटर ग्रुप की जो भी लेन देन है उसको हम कंसोलिडेशन में एलिमिनेट कर देते हैं। मसलन अगर ए ने बी को लोन दे रखा है तो इसके पास तो वो इन्वेस्टमेंट आ रही है, डेबिट में एसेट आ रहा है, और लोन जिसने ले रखा उसने अपनी लाइबिलिटी दिखाई है। तो जब अकाउंट्स बनाएंगे ग्रुप के, एसेट भी ख़त्म करेंगे और लाइबिलिटी को भी ख़त्म करेंगे। तो any inter group balance should be eliminated. इसी तरह आपने सेल किया है तो अपने रिसीवेबल बुक किए हैं और उसने परचेज़ किया तो वो पेएबल बुक करेगा। अगेन सेल और परचेज भी कैंसिल होगी और रिसीवेबल और पेएबल भी कैंसिल होंगे। तो एनी इंटर ग्रुप ट्रांजैक्शन जो है उसको हमें इंटर इसको एलिमिनेट करना होता है। If they are different accounting year ends, the parent and subsidiary accounts can be consolidated if they are within the three months of each other. देखिए, ज़रूरी नहीं होता कि आप, मैं, हमारा अकाउंटिंग ईयर थर्टी फर्स्ट दिसंबर है तो हो सकता है सब्सिडरी का अकाउंटिंग ईयर एंड जो है वो थर्टी फर्स्ट मार्च हो। तो ये भी ज़रा मुश्किल काम है कि जी आप कैसे मिलाएंगे, उनके नौ महीने के अकाउंट आएंगे, आपके पूरे साल के अकाउंट आएंगे, तो ये कम्बिनेशन जो है मुश्किल है। लेकिन वो कहते हैं कि थ्री मंथ्स तक है। देखिए फिर से रिपीट कर रहा हूँ, if they have different accounting year, the parent and subsidiary accounts can be consolidated they are within three months of each other. यानी आप तीन महीने तक का अकाउंट्स जो है ना, मसलन फ़र्ज़ करें आपने फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को आ, किसी कंपनी के शेयर ख़रीदे हैं और आपका अकाउंटिंग ईयर एंड हो रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, तो आप ये तीन महीने का चूँकि पीरियड गुजरा है इसको आप कंसोलिडेट कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या आएगी कि आपने पूरे साल के अकाउंटिंग नहीं लेनी सब्सिडरी की, नो, उन सारे पूरे साल का नहीं, फिर आपने तीन महीने का लेना। यानी आप कंसोलिडेट तो बनाएंगे लेकिन प्रोपोर्शनेट फिगर लेंगे, तीन महीने की फिगर लेंगे, सेल्स की भी तीन महीने की लेंगे, एक्सपेंसेस की भी तीन महीने की लेंगे। इसी तरह जो प्रॉफिट बनेगा तीन महीने का लेंगे, पूरे साल का नहीं।
Parent and subsidiary must have uniform accounting policy. ये मैंने बहुत स्ट्रेस किया इस पर कि ये मस्ट है, इसके बगैर आगे नहीं चलता। देखिए ना, ग्रुप ने जब वो account notes to the accounts में अपनी अकाउंटिंग मेंशन पॉलिसी मेंशन करनी है तो ये कैसे मुमकिन होगा कि एक कंपनी के कुछ और हैं, दूसरी कंपनी के कुछ और हैं, तीसरी के कुछ और हैं। तो आपको सब कंपनीज की अकाउंटिंग पॉलिसी यूनिफॉर्म करना पड़ेगी। Only then consolidated accounts can be prepared. Then no controlling non controlling interest, minority interest, ये भी एक नई टर्म आपके लिए। देखिए, अगर मैंने होल्डिंग कंपनी ने 80% शेयर रखे हुए हैं अपने पास, तो जिनके पास 20% शेयर्स हैं उनको हम पहले माइनॉरिटी कहते थे, तो माइनॉरिटी का वर्ड आजकल यूज़ नहीं होता, आजकल वर्ड यूज़ हो रहा है नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट। कंट्रोलिंग जिनके पास है, जिनके पास 80% शेयर्स, और जिनके पास 20% शेयर हैं उनको कहेंगे हम नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट। अब है वो शेयर होल्डर ही, लेकिन है, नाम यही देंगे हम, N C I, non controlling interest holder भी कह सकते हैं आप। So N C I should be presented in equity. इनका जो पोर्शन बनेगा, देखिए ना, साल के अकाउंट्स में से 80% तो आपने अपना लिखना, लेकिन जो 20% है वो भी तो आपने दिखाना है ना कहीं। तो वो जो 20% है वो इस हेडिंग में आप डालेंगे नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट के केस में, तो वहाँ पर आप दिखाएंगे, लेकिन लिखेंगे कहाँ, ये आप इक्विटी के बाद अलग से लिखेंगे, ये पार्ट ऑफ इक्विटी शामिल नहीं होता है, ये आप अलग से ही दिखाएंगे इसी नाम से, नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट के नाम से। But separate from the shareholders equity, N C I should be separately presented in the income statement. यानी बैलेंस शीट में भी अलग से दिखाएंगे और जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इनकम आएगी उसमें उनका कितना पोर्शन है उसको भी अलग से दिखाएंगे। क्योंकि देखिए ना, 100% तो आपके पास, अगर आपके पास 100% है तो फिर नॉ ये नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट उसमें नहीं है। ये उसी सूरत में आएगा जब आपके पास 100% कंट्रोल नहीं हो। अगर आप होली ओन्ड हैं, सारे के सारे शेयर आपके पास है, तो फिर ये नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट उसमें शामिल नहीं होगा। इफ़ अच्छा, अब इसमें एक और इशू है कि एग्जम्पशंस क्या है कि किस सूरत किन सूरतों में आप इन कंपनीज़ को इकट्ठा नहीं कर सकते, यानी कंसोलिडेशन में शामिल नहीं कर सकते। Number one, if it is wholly owned subsidiary. जैसे मैंने कहा कि अगर आप पहले ही किसी के सब्सिडियरी हैं और अब आप पेरेंट कंपनी बने एक और कंपनी के, तो आपको कंसोलिडेशन नहीं बनानी होगी, बल्कि जिसकी आप सब्सिडियरी है वो आपका पेरेंट है, उसकी अकाउंट्स में आप आप एग्जेम्प्ट हैं, आप नहीं बनाएंगे। If its debts or equity instruments are not traded in the public market, another important thing कि अगर किसी कंपनी के शेयर्स जो हैं, बॉन्ड्स जो हैं, वो ट्रेडेड नहीं है इन द मार्केट, मार्केट में बेचे खरीदे नहीं जा रहे हैं, तो पहली बात तो ये कि आपको फिर मिलेंगे कैसे शेयर्स कंपनी। लेकिन अगर नहीं खरीदे जा रहे हैं या नहीं ट्रेड हो रहे हैं तो भी आपकी वो कंपनी उसको कंसोलिडेट आप नहीं करेंगे।
It did not file nor it is in the process of filing. Return file करनी पड़ती है Security Exchange Commission of Pakistan के पास हर साल साल के एंड पर अपनी रिपोर्ट्स, और जिस तरह लिस्टिंग कंपनी जो उनको भी रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ती है। तो अगर आप फाइल ही नहीं कर रहे हैं तो भी आप एग्जेम्प्ट हैं, आपको उसमें शामिल नहीं करना। If financial with the Security Exchange Commission of Pakistan और अदर रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन, ये बाद में समझाऊंगा किसी दिन कि और कौन कौन से रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पर हमें ये रिपोर्ट को देना पड़ता है। तो अगर ऐसा नहीं है तो आपको कंसोलिडेशन नहीं करनी पड़ेगी। If the purpose of acquisition is temporary, ये मैंने आपको अभी बताया थोड़ी देर पहले कि अगर आप कुछ पीरियड के लिए और सोचा है कि बाद में बेच देंगे तो फिर नहीं। शॉर्ट टर्म बाइंग जो कर रहे हैं आप शेयर्स की, भले ही आपके पास 80% है, आपको कंसोलिडेशन नहीं करनी है। If an investment ceases to be subsidiary, it should be accounted for as an associate और IFRS के तहत ट्रेड ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट्स आप कह सकते हैं, ट्रेडिंग सिक्योरिटीज़। इसमें यह है कि अगर आपका 50% से शेयर कम हो जाता है, 20 और 50 के दरमियान रहता है, तो एसोसिएट के तौर पर यूज़ करेंगे और उसकी ट्रीटमेंट अलग है। लेकिन अगर आप 20% से कम हो जाता है तो फिर आप सिंपल लिखेंगे इन्वेस्टमेंट ट्रेड पर्पज़ के लिए है और इसको आप जब चाहे बेच सकते हैं। Simple concepts are much more likely to generally understood and sensibly applied than complex set of rules. इसके रूल्स जो हैं, it's never ending actually. I am telling you, my experience is I have been teaching this for so many years, I have been preparing for so many, so many things involved. In fact, there is no end to it. Let's see how we can uh, go further. Now, determine exactly which entities should be included in consolidated accounts is one of the most important issue in whole of the field of financial reporting. Normally इसमें बहुत सारी जो है ना चीज़ें, मैं आपको बताऊं कि लोग इसमें बड़ा प्ले करते हैं, और इसमें एक वर्ड यूज़ कर रहा हूं मैं, आगे देखें, क्रिएटिव अकाउंटिंग। यानी आप एक लॉस मेकिंग कंपनी के शेयर ख़रीद लेते हैं ताकि आपने जो प्रॉफिट बनाया है वो लॉस उस प्रॉफिट के अगेंस्ट एडजस्ट हो जाए। तो गवर्नमेंट तो कुछ नहीं मिलेगा ना फिर, क्योंकि losses are adjustable against the profits of other companies. तो ये भी एक तरीका लोग करते हैं, लेकिन मैं उसको फर्दर एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, creative accounting by channelizing some of the activity into network of special purpose entities. Again this word special purpose entity, या इसको स्पेशल पर्पस व्हीकल भी कहते हैं। आप क्या करते हैं कि आप अलग से एक कंपनी क्रिएट कर लेते हैं और आप अपने रिसीवेबल्स उसको भेज देते हैं ताकि वो कलेक्ट करें। तो ये भी एक तरीका है कि आप एक नई कंपनी बना, special purpose, special purpose means एक स्पेसिफिक पर्पस सामने रखकर एक नई कंपनी बना लेते हैं। और उसमें एक्सप्लेन मैंने किया, देखें।
They were able to generate profits or avoid losses by means of transaction between the consolidated and unconsolidated entity. यानी वो जो स्पेशल पर्पस एंटिटी आपने बनाई, उसका मकसद तो यही है कि हम अपने लॉसेस को अवॉइड करें या किसी तरीके उसके प्रॉफिट को अपने लॉसेस के साथ एडजस्ट करें। तो ये अलाउ नहीं है नॉर्मली, लेकिन चूँकि स्टैंडर्ड में ये चीज़ें दी गई हैं तो हम करते हैं, नॉर्मली ये करते हैं। और ये पाकिस्तान में तो खैर इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन बाहर जो है it's a lot, एक के पास कई कई कंपनियां हैं, या पाकिस्तान में भी है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं। मसलन देखिए ये आ, ये लीजिंग कंपनी है, ये क्या करती हैं, अपने रिसीवेबल्स को एक और कंपनी को बेच देती कि अभी आपके ज़िम्मा है कलेक्ट करना, आपके आप उनसे पैसे ले लेती हैं, कलेक्ट करती हैं और वो दे मैनेज। तो this is how they do it in fact in special purpose entities case. अच्छा, इसमें एक और चीज़ है कि I F R S five जो है, come up a new term quasi subsidiary, ये एक नई टर्म उन्होंने डाल दी। अच्छा, इसमें वो कंसोलिडेट नहीं करते अकाउंट क्योंकि वो इनडायरेक्टली कंट्रोल्ड हैं and excluded from the consolidation. ये है क्या basically? A company, a trust, partnership or other vehicles not fulfilling the definition of subsidiary directly or indirectly controlled by the reporting entity but excluded from the consolidation. तो ये भी एक नई term I S I F R S five ने डाली है, लेकिन ये इसे क्योंकि कंसोलिडेट नहीं होती इसलिए इसको हमने ज़्यादा एक्सप्लोर भी नहीं करना है। Thank you very much.